Hello and welcome to foodfied, जहाँ पे मैं और आप मिलकर बनाते हैं कुछ हेल्दी एंड टेस्टी रेसिपीज़। और आज की हमारी सुपर टेस्टी रेसिपी है kaccha mango bite popsicle। इतनी टेस्टी, इतनी इजी बनाने में और बच्चों को मतलब एकदम बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली पॉप्सिकल्स हैं ये। अभी बाहर की आइसक्रीम्स नहीं खा रहे हैं हम, तो घर पे ही झटपट से ये बना लें। बहुत ही सस्ते में आप बच्चों को चुप करा सकते हैं कि उनको आइसक्रीम खानी है। <laughs> तो ये देखिए, ऐसी वाली आपको टॉफ़ीज़ लेनी है kaccha mango bite. और ये मैं 20 kaccha mango bite ले रही हूँ, तो दस रुपये में 20 आ जाएँगी, एक रुपये की दो आती हैं ये। और इस तरीके से हम इनको पील कर लेंगे, इसका छिलका निकाल देंगे और toffee जो है वो बाहर निकाल लेंगे। तो सारे के एक साथ ऐसे कर लेते हैं। ये लीजिए तैयार हैं। अब क्या करेंगे, हम इन्हें क्रश करेंगे, इसका थोड़ा सा इससे पाउडर सा बनाएंगे ताकि जब हम इसको पानी में मेल्ट करें तो जल्दी से मेल्ट हो जाए। अदरवाइज़ वैसे ही toffee हम डालेंगे तो थोड़ा टाइम लेते हैं मेल्ट होने में। तो बस इनको अच्छे से क्रश कर लेना है। आपके पास मोटर पेस्टल नहीं है तो आप किसी और चीज़ से कर सकते हैं, कोई पत्थर से या बेलन से कुछ भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये पाउडर हमारा तैयार है। अब हम क्या करेंगे, एक बर्तन में लेंगे हम डेढ़ कप के बराबर पानी और पानी को हमें थोड़ा सा गर्म करना है पहले। तो पानी गर्म होने देंगे, उसके बाद हम इसमें बाकी के ingredients डालेंगे। ज़्यादा कुछ नहीं, बस थोड़ा सा चीनी और नींबू का रस मैं डालूंगी, ताकि क्या होता है ना, पानी में जो kaccha mango bite की जो मिठास है वो थोड़ी कम हो जाती है, इसलिए थोड़ी सी मीठा करने के लिए हम इसे हमें थोड़ी सी मतलब चार छोटे चम्मच मैंने चीनी डाली है। आपको थोड़ा और मीठा चाहिए तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक बड़ा चम्मच नींबू का रस। तो इससे ना हमारी जो पॉप्सिकल हैं वो एकदम खट्टी मीठी बहुत ही टेस्टी वाली बनती हैं और बच्चों को तो मतलब ये टेस्ट इतना ज़्यादा पसंद आता है। तो बस अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब क्या करेंगे, जो हमने चूरा बनाया था kaccha mango bite का, वो हम इसमें डाल देंगे और इसको एकदम डालते ही मतलब चलाना है, क्योंकि वो जो चूरा है वो इकट्ठा होके चिपकने लगता है। तो जब तक ये पूरा पिघल नहीं जाता हम इसको चलाते रहेंगे। आप देख सकते हैं पूरा चम्मच के ही चिपक गया है ये। तो बस जैसे जैसे आप गर्म पानी में इसको चलाओगे ना, ये मेल्ट होता जाएगा। और इस जो पानी का कच्चापन है वो हमें निकालना है और बहुत ज़्यादा इसको बॉईल नहीं करना है, लाइक तीन से चार मिनट तक हम इसे बॉईल करेंगे। इससे क्या होगा ना, जो toffee का कलर है वो मेंटेन रहता है और toffee जो है आपकी वो थोड़ी ग्रीन कलर मेंटेन रखती हैं अपना। तो ये लीजिए, हमने इसको ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद हम इसको मोल्ड्स में डाल रहे हैं। आपके पास अगर ऐसे मोल्ड नहीं है तो आप जो ग्लास आते हैं ग्लास में बना सकते हो, अदरवाइज़ जो डिस्पोजल ग्लास आते हैं उनमें बना सकते हो। उनके लिए स्टिक्स चाहिए होती हैं, स्टिक लगा के आप छोड़ दें। मेरे पास ऐसा वाला एक मोल्ड है तो मैं इसमें ही सारे पॉप्सिकल्स बनाती हूँ अपने।
तो ये लीजिए, इनको बंद कर दिया। अब हम क्या करेंगे, इसको छः से सात घंटे के लिए फ्रीजर में रख देंगे और बस फिर तैयार है हमारे पॉप्सिकल्स। ये देखिए कितना मतलब प्यारा कलर और दिखने में भी बहुत ही अच्छी, खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो बस ट्राई करें इसे और मुझे बताएँ कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ थोड़ा सा मतलब सपोर्ट करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट में मुझे बताएँ आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं, अच्छी लग रही हैं तो थोड़ा सा उनको शेयर भी कर दें और सब्सक्राइब करें चैनल को ताकि ऐसी ही अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको मिलती रहें एकदम क्विक और बहुत ही मतलब इजी से बनने वाली रेसिपीज़ हैं ये। तो बस बने रहें foodfied के साथ। Thank you for watching my video.